Hello students, welcome to ATP, start the super learning platform तो देखे बच्चों जैसा कि आपको पता है कि complex नमबर जो J-Main के point of view से बहुत important chapter होता है बट काफी बार बच्चे क्या करते हैं कि उनको difficult लगता तो छोड़ जाते तो बच्चों आपको ऐसा नहीं करना है इसमें कुछ एक important part में जिसे लगाता है जो पूछा जाता है तो इन parts को आप जरूर करके जाएं इनमें बच्चों सबसे पहला अपने पास में आता real and imaginary part of complex number अगर आप इसको अच्छी से compare कर पारे तो बच्चों easily question को solve कर सकते हो second इसके अंदर रहेगा modulus and argument of a complex number third जो बच्चो important part है that is polar form of complex number इसके अंदर आप demi-verse theorem जो है उसको अच्छी से कीजिए ताकि आप question को easily solve कर सको और fourth part बच्चों अपने पास में होता है cube roots of unity इसमें कई बार question होता है कि directly आपको वो omega नहीं देगा बढ़ जिस type की वो term देता है वहाँ से बच्चों आप cube root of unity का use करके question को easily solve कर सकते हो